उसके बाद जो है डीवीडी और digital versatile disc digital versatile disc और डिजिटल वीडियो डिस्क जिसको हम बोलते हैं डीवीडी ठीक है? Is an optical disc that store stores a large amount of data अब इसमें क्या होता है, ये भी कुछ कुछ डीवीडी वो सीडी जैसी ही होती है, लेकिन इसका एक काफ़ी ह्यूज पार्ट होता है। ह्यूज पार्ट मतलब इसमें अगर डेटा जितना आता है, उससे कहीं ज़्यादा डेटा जो है इसमें आ जाता है। बाकी ऑलमोस्ट उस जैसा ही काम करती है ये भी। It can store data up to 4.8 GB which is the capacity of six CDs अब क्या होता है, देखा, मैंने जैसे बताया था सेम ऐसा ही काम करती है, लेकिन इसमें स्टोरेज जो कैपेसिटी होती है वो ज़्यादा होती है सीडी से। छः सीडी में जितना डेटा आता है ना, उतना उस एक डीवीडी में आ जाता है। It run in DVD ROM drive और ये कहाँ काम करती है? डीवीडी रोम में ही काम करती है। उसके बाद में आता है multimedia data card multimedia data card ऐसे कार्ड्स भी आते हैं। It is a computer storage device in the form of small card अब ये जो computer की ये भी storage device होती है, एक छोटे कार्ड के रूप में हमें दिखती है या मिलती है। The data is written on it इसके अंदर डेटा लिखा होता है। It can be use जो कि हम नहीं पढ़ सकते हैं। वो सिर्फ़ computer में अगर हम इसको कनेक्ट करते हैं तो ही ये हम, हमें उस चीज़ का आउटपुट देता है मॉनिटर पे, ठीक है? It can be use in the computer through a USB cable now और इसको हम कनेक्ट कर सकते हैं computer में यूएसबी एक केबल आता है, ठीक है? एक तार जैसा आता है, उससे हम इसको कनेक्ट करते हैं computer में। Now days it is use in mobile phones also आजकल तो ये मोबाइल फोन्स या टीवीज में भी यूज़ होने लगा है, ठीक है? टीवीज में भी इसको यूज़ किया जाता है, जो हम टीवी देखते हैं। The size of the data card is up to one two eight G B one twenty eight G B का इसकी साइज़ होता है which is a far greater than size of DVDs अब देखो, ये इससे भी ज़्यादा इसमें स्टोरेज जो कैपेसिटी होती है, वो डीवीडी से भी कहीं ज़्यादा होती है, ठीक है? उसके बाद में जो आता है हमारा हार्ड डिस्क हार्ड डिस्क क्या होती है? Hard disk is also called a fixed disk and is made up of a metal plate fixed on a spindle अब क्या होता है, जो हार्ड डिस्क होती है ना, वो किससे बनी होती है? एक मेटल से बनी होती है और एक स्पाइंडल पे फिक्स होती है, ठीक है? इसको फिक्स डिस्क भी बोलते हैं। These plates are coated with magnetic और ये जिसकी प्लेट्स होती है ना, वो किससे कोटेड होती है, किससे कवर होती है? मैग्नेटिक मटेरियल मतलब चुंबकीय एक मटेरियल होता है, उससे स्टोर होती है। Hard disk are generally available in eighty G B one twenty G B five hundred G B and one T B capacities. Due to large storage capacity, it is performed to store all important data into the hard disk of the computer. अब ये जो है ये हमारा जो ये मल्टीमीडिया डेटा कार्ड है ना उससे भी ज़्यादा इसकी जो है कैपेसिटी है ठीक है? Eighty G B one twenty G B five hundred G B इस तरह से काफ़ी ज़्यादा इसमें बहुत सारी चीज़ें स्टोर हो सकती हैं। और ये कौन लोग यूज़ करते हैं? जो बहुत ऑफिस में काम करते हैं या जो फोटो फोटोग्राफर हो सकते हैं ना जो बहुत सारी फोटोग्राफ्स खींचते हैं तो वो इस चीज़ को यूज़ करते हैं। आपकी जो हार्ड डिस्क होती है इसमें अपना जितना भी डेटा होता है वो इसमें सेव करते हैं ठीक है? तो I hope आप सब लोगों को ये चैप्टर समझ में आ गया होगा ठीक है? So your chapter second has been finished so that's all for today bye bye.